अब अब स्थिक्षर्ट अबम से आपको और हमारे यूटूड चैनल ब्लाग विट एंडड के में हूं करंश में तो दोस्तों आज मैं आज तुका अपने वरान्स के जंसा मार्केट में तो भी में जंसा मार्केट से सोड़ा पहले हूं और आपको दिखाऊंगा जो नेसल हाइवे 731 भी है उसी का अपडेट दिखाना वाला हूं तो पहले दोस्तों मैं आपको बता दू कि इसका करीब दो से तिन बार डिप्यार चेंज चुका है तो पहले बनने वाला तो अब क्या है करीब एक हफ्ते पहले फिर से आ तो अब यह फॉर लेन होगा तो वीडियों कांटिनू बने रहेगा और आज की दिदो मैं आपको यही पूरा अपडेट दिखाऊंगों कहां पर क्या कार हो रहा तो मैं वीडियों जंसा मार्केट से स्टार्ट करूंगा कि यहां पर पिडियों कार लगा हुआ तो वीडिय सब्सक्राइब के लिए चल रहे हैं और आपको दिखाएंगे कि इसमें क्या नया अपडेट है और दोस्तों बिन और तारिक की बात करें तो आज है गुरुवार और बारत तारिक अब दोपार का समय है तो कमेंट आ रहा था कि आपडेट दीजिए तो वही मैं आया हुआ हूँ और अभी मैं जंसा मार्केट हूँ हूँ इसा कि सामने यहां से जंसा मार्केट स्टार्ट हो जाता है देख रहें इधर पिछले वीडियों जब आप लोगों देखा होगा कि अब इधर कटाई नहीं हुए थी तो अब इधर कटाई हो गई है और देख रहें इधर कटाई लगी हुई है कि प्रणी कटाई का रहें इस चल रहा है सामने जंसा चौरहा दो रास्ता में चला जाता है रामेश्वर के लिए यहां पेड़ा की कटाई का रहा है और यहां से चलेंगे आगे और आगे आपको चलकर दिखाएंगे कि कहां पे क्या नया काम हो रहा है क्या नया अफडेट है और साथी कि आप Oakley की इस जो रोड का ऑथ का यह जो जो प्रॉजेक्ट है जlaw मिस्में की रोड को क्यों जोडा किया जा रहा है इसका 2 से 3 बार चेंज हो चुका है और पहले क्या था कि यह इस Some बनने वाला था गलब पहले तो यह four lane नी बनने वाला था तो फिर क्या हूआ कि इ सिक्स बनेगा उसकी प्र ट्पिर चेंज हुआ है और बशी शार में लोगों ने काफी अंदोलन भी किया है लोगों में जो ग्राइमीड उन्हों में अक्षरोष था उन्होंने विरोज किया तो जो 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 चेंज हुआ है करीब एक हपते पहले उस हिसाब से अभी जो रोड है पहले तो देखिए यह दो भागों बनाया जा रहा है वरांसी यानि की कलेक्टिब पाम चौराहे से जो रिंग रोड है वहां तक यानि 8.6 किलीमेटर का जो सड़क है वो फीड़नीड एक अंतरगत बनाया जा रहा है जिसका की टेंडर से इसायल कंपनी तो दिया गया है जिसके फोरलेन किया जा रहा है और रिंग रोड से मध होई होते हुए शुरियामा जंगही मचली सा यह सिप्सलेन होने वाला पा अब क्या है यह सुष्टलेन नहीं होगा अब यह प्र आई के अंडर में कार इसका कराया जाएगा और अब यह फोरले नहीं बनाया जाएगा तो इस वीडियो में मैं आपको जहां जहां पे भी कोई कार हो रहा होगा वहीं सब दिखाऊंगा जैसे की जन्सा मार्केट आप लोगों ने देखा इसके बाद आप जो मार्केट पड़ेगा कब से ठी और यह सब सारा में आपको दिखाऊंगा वीडियो में बने रहीएगा तो चलिए आगे चलते हैं और देखते कहां पे क्या कार हो रहा है आप सामने देख रहे हैं कि मां संती इंटर कॉले जवरादेवपूर है तो इसी के सामने एक पानी टंकी है देख रहे हैं अब यहां पर अलाइमेंट का काम हो रहा है तो बीच में रोट पर आप देख रहा है कि जो है चुना भी डाला गया है क्यूंकि लेबल मिला जा रह है और दोफ ही जो है अभी डालों की घटाई कारी किया रहा है बाकी और कोई काम नहीं किया ढार और मार्किंग की बात करें तो लोग मकानों पर तो काफी पहले मार्किंग कर ली गई थी इज़ार हो ती हास्पिटल और इधर तो पेड़ काफी पहले ही कागली आ गया था तो इधर कुछ है नहीं बसे जो छोटे-मुटे पेड़ हैं वो सारे भी काटे जाएंगे दिरे दिरे अभी कि देख रहे हैं कि मकान तुदर तोड़ा नहीं जाएगा क्योंकि लोगों ने बहुत पहले ही बना बना लिया दूर करके अभी जैसा क्योंने आपको स्काटिंग में बताया कि जो जन्सा मार्केट में जिनका मकान ता उंचे मैंने पता किया दोंने भी भी बोला हैं अभी तो प्जłos लैन रहा है लेकिन दुम नंकि पहले जी के लेकिन अभी सिर्फ प्रवलेन होगा दस सालों बाद इसको सिक्सलेंग किया जाएगा वापस ते और अभी हम लोग जो है अब कि आचुक है बारवडा बाजार में तो बारवडा बाजार का नजारा कुछ ही हुए दोपहर का कि दर भी कुछ नया काम हुआ नहीं है कि देख रहें तरफ यह सारे प्रेड़ काटे जाएंगे अब लेबल मिलाने काई कार हो रहा है वैसे पूरा लगभग यह जो रोड यानिकी वरांसे सुल्क हुए बदोहीं असली तार यह पूरा सिधे लखनव तक जो रोड है इसको चारी करण किया जा रहा है लेकिन जो देखिए इसको तीन भागों में किया जा रहा है पैकेज वन वरांसी का लेक्टिव फर्म से वरांसी रिंग रोड पैकेज कू रिंग रोड से बदोहीं जंगई होता हुए मचली सार और पैकेज़ग त्रीका जो कार है मत्तिकू तो हुआ यह लगए और कहीं-कहीं जो नहीं हुआ है मचली सार से लपनव तक का रोग तो किया जाएगा और इधर तो पेड़ पहले ही कटा गया था अब जैसे ही आप गुराई बजार पार करकर आगे बढ़ेंगे तो यहां पर दोनों साइड में जोरों सोर से पेड़ों की कटाई हो रही है जैसा कि आप लोग देख रहे हैं किछली बार वीडियो में जब आप लोगोंने देखा था कि इधर वाया साइड का ही प्रेड़ की कटाई हुई थी और मैं इसे एक बार कंफर्म कर ले रहे हूं सर यहां पर बैठे हुए है सर यह रोट फॉरलें हो रहा है कि सिक्सलें इस अब बात कर रहे है तो थोड़ा एक में पत्रक आप लोग देख सकते हैं यहां पर देख रहे हैं तो थोड़ा कंपम कर लेते हैं सर से इसको आप मिलते हैं पर देख रहे हैं तो थोड़ा कंपम कर लेते हैं से इसको आप मिल है पीड़ों की कटा ही गोर यह देख रहा है यहां पर चड़ रहे हैं और आगे चलते ऑर आपको दिखाते हैं कि कि इस बताथ है अभी वन विभाकी लोग है आदिकारी तो कि तीन चाड़ों तो वेट झातेज से पहरे समस्तु ने बोला कि भी ऐताता करें कर दो सरे चेयरे के इसके रवड़ ऐंगे ुड्ई पनुसलें जह लेक्ова विजिए अन्हींट मारा उठीन और है योज़न स्पराछा सवच्ष्ष्षा एक्ष्ष्ष एंगे खार थे कि तो फिर आगे चलते हैं और आगे देखेंगे कि क्या है तो साथियों जैसा कि सामने है कमसेठी चौरहा और पहले यहां पर कंफंड करते हैं कि तड़क शिक्सलेन हो रहा है कि फोर लेन हो रहा है कर सो भी। लिएक देखेंगी अंचे यहुदान हो रहा है फिर अधिकारी लोग से ढहें कि यहां लिदा करूराइज कि फोरलेन हो रहा है कि की बस कंफिजन को रहा है कोई सलिंट नहीं मिल पा रहा है जितने लोग हैं उत्ते तरह की बाते हो रही है कि वाएं साइड में हैं कम सेठी थाना देख रहे हैं तो चुछ रहा है चाएगे चलेंगे बदोई रोड पर ही और कंफर्म करेंगे हमें है म्हां लिए कि are Olá देख हैं मैं तो लोड काफी चोड़ा पहले से बना हुआ है कि प्रभी किसी से कंफर्म करेंगी किसी से कंफर्म करना आए है क्योंकि सही जानकारी जनायी तो कंफर्म करना पड़ेगा फ्रूपते हैं और किसी से पूच्छ्त आं तो साथियों अभी हम लोग कंदिया फाटक के साइड आ चुके यानि कंदिया फाटक अभी 300 मीटर पहले ही है जहां पर की कंपनी का सेटप अगरा बैठ रहा है तो आगे चल कर देख लेते हैं कि इसेटप अभी कितना तियार हुआ है देख रहा है यहां पर आपार आप बैठाया जा रहा है और यहां पर रूपते हैं और थोड़ा कंपर्म करेंगे कि रोड जो है और लेन हो रहा है कि हैं देख रहे हैं यह सारा जो है स्टाप बैठाया जा रहा है अफिस उफिस बनाया जा रहा है तो दुख को जो सकता है क्लियर ना दिख रहा है आप लोग को पहले में लोग कंफर्म कर लेते हैं तो फैमिली जैसा कि कि अगर आप लोग कुछ लोग हैं जो लोग की फोर लेन हो रहा है कुछ लोग वोलने की सड़ antale-now रहा है ठीक है तो जो फोर लेन बोल रहा हैं मैं पर उनसे कंफर्म कर लों कि यह लोग आप लूग पेले यह सड़क देख लिए बीजिस पर सेमलोग चल रहें कंधिया फा जो लोग बोल रहा है कि 6-lane हो रहा है तो मैं उनकी बात से तो सामात हूँ कि यह तो रोड पहले सेही नहीं नहीं है लेकिन अम मार्केट में इसे कप से ठी चाराहे पर भी मैंने पता किया लोग बोल रहा है कि मुझावजा नहीं मिल रहा है और यह शिक्सले हो रहा है अभी यहां पर जो सेटब बईठ रहा है कंपनी का कंदिया फाटक के पास इनके अधिकारे से पूछ रहा हूं तो चार-छे लोग बईठे थे तो वो तो बोले की कैमरा में रिकार्ड मत कीजिए जो पूछना है पूछिए तो उनसे मैंने कंफरम किया तो लोग बोल रहे हैं कि नह गया है कि लिए रोड और रहा कि शुक्स-लेझन हो रहा है अब एहां के जो अधिकारी थे बोल रहा है कि मौज़ा भी बठा है जब्कि मैंने चप्राय पर प्रता किया कपस Si Speaker plum करता किया कहें लोगों से की मौज़ारीन रहा है कि नहीं तो लोग बोने कैसे क्पता नहीं बनारस की बात करें तो बनारस में आप उससे पूछेंगे कि रिंग रोड से चांदपूर चौरा है तक खोर ले नहीं कि सिक्ष लेने वह सारा कुछ मैं बता दूंगा पूरे डीटियल के साथ बता दूंगा और बताता भी हूँ वीडियो में लेकिन इधर पर क्या है कुछ क कंफम ही नहीं हो पा रहा है ना तो अधिकारी लोग कुछ कंफम कर पा रहे हैं नो यहां के स्थानी लोग कुछ कंफम कर पा रहे हैं ना ओनलाइन कोई कुछ पता चल पा रहा है खबर नहीं तो बनने को तो यहां पे कंदिया फाटक वे उल्भी बनने वाला था रोभी बन कैसे भी क्लियर हो जाए इन कैसे क्लियर होगा कहां से क्लियर होगा आप वो आगे भी चलेंगे इसी तरह दुचार लोग और पुछेंगे कि देखें यहीं पर फुल बनने वाला था तब कुछ आगे रखा हुआ है प्रारंबे की तिथी और पूरा करने का तिथी सब भी चुका है अभी तक यहां पर कोई कुछ भी हुआ नहीं है नहीं है जब कि इस दिन के लिए से बंद भी किया गया था फाटक को है कंडिया फाटक 24 स्पेशल में देख है है कि यहां पर सारा खना वता था उस दिन पहले अभी तो कुछ भी नहीं है तो अभी हम लोग इंद्रामिल से पहले ही है वे इंद्रामिल के साइट चल रहा है तो देख रहे हैं दोनों किनारे पर जो है रोड किनारे जो भी यह ती क विश्टार्ण फिर्माडगंदकी थी वो सारी अटाई गई है और सामने यह है चारी बजार आगे तो इधर से देख रहे हैं इस इंगल रोड है तो इधर तो आला की चौड़ा किया जाएगा में बीच में तो जैसा कि फोरलेन ही पहले से तो बीच में उतना काम नहीं करना ह किया जाएगा और इधर चौरी बजार में ही जो है सबका मकान ज्यादा तोड़ा जाएगा और मैं आपको बता दू कि इधर कम सेठी चौरी बजार इधर साइड में मुआउजा मिल रहा है तो आप लोग एगार कंफर्म कीजिए आप लोग का जबी जमीन है तो एक बार आ तो उनको लगभागा शब्वीश लाख रुपए मिल रहा है मैं बोले कि सर्क्लिट के साब से मील रहा है तो मैं बोला कि इस आपका बीदेखे खेंट शब्वीश लाख कि उच्छार रुपए अभी आपको मिलेगा यानि कुस आप से कि हुए सवाल रुपए विश्य के सा मंदिर दुकान मकान सबके तोड़े जाएंगे तो इदर तो अभी कुछ कारें हो नहीं रहा है आगे फिर फोर ले नहीं रोड तो जैसा कि साथियों यह कंफाम हो गया है कि अब जो क्यों दुन लास्ट टे पिया रहा है उसे साथ के रोड फोर लें बन रहा है कंफी लोगों से मैंने पता किया मैंने यह कंदtar लेन्हें पर ले वागी जिस किसी का भी जमीन है वो अपने तासिल पर पता करें कि क्या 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 चाहिए और मुझा प्रक्रिया है कितना सर्किल रेट है पता करकर मुझे भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या क्या डाकुमेंट चीए कैसे मिल रहा है क्या इसका कहां पर फर्म भरना पड़ेगा कब तक पैसा आएगा सर्किल रेट कितना है वो सारा आप लोग भी मुझे बताइएगा तो साथियों आज की वीडियो में बस इतना ही आई होब कि आप सबको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और एक पारा से कमेंट जरूर करिएगा जिस्टे कि मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं औ जाले मिंका आदे उनल कता है कि मैं तैनल ताहिए एक जालो को रूर की है